Good morning students, I am Gunjan Joshi from Navjyoti Global School Pahadpani. तो आज हम अपनी कक्षा आठ का चैप्टर थ्री चिट्ठियों की अनूठी दुनिया पढ़ने जा रहे हैं। और अनूठी का अर्थ है अनोखी, ठीक है। तो इस इस पार्ट में हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार पहले क्या था, चिट्ठियाँ और पत्र के ज़रिए लोग अपनी बातों को इधर से उधर पहुंचाते थे, ठीक है, अपने सगे संबंधियों को, अपने मित्रों को, ठीक है। तो चलिए अब हम ये पार्ट शुरू करते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा चैप्टर है? CLASS-8TH का चैप्टर फाइव है, ठीक है। क्या है? पत्रों की दुनिया भी अजीबो गरीब है और उसकी उपयोगिता हमेशा से बनी रही है। तो यहाँ पे लेखक कह रहे हैं कि पत्रों की दुनिया क्या है, बहुत अजीबो गरीब है और उसमें पत्रों की उपयोगिता हमेशा से ही बनी रही है। पत्र जो काम कर सकते हैं वह संचार का आधुनिकतम साधन नहीं कर सकता है। वो कहते हैं कि पत्र जो है, पत्र क्या है, पत्र जो काम कर सकते हैं वो क्या है, संसार का आधुनिकतम मतलब, अर्थात इसका मतलब है संसार का आधुनिकतम, आधुनिकतम मतलब कि नया से नया साधन, ठीक है, नहीं कर सकता। पत्र जैसा संतोष फ़ोन या एसएमएस का संदेश कहाँ दे सकता है। तो यहाँ पे लेखक बोलते हैं कि जैस जिस प्रकार खत में जो संदेश दे के जो संतोष मिलता है वो ना ही किसी एसएमएस से मिल सकता है और ना ही किसी और चीज़ से, ठीक है। पत्र एक नया सिलसिला शुरू करते हैं और राजनीति, साहित्य तथा कला के क्षेत्र में तमाम विवाद और नई घटनाओं के जड़ भी पत्र ही होते हैं। तो यहाँ पे लेखक कहते हैं कि पत्र एक नया सिलसिला, एक नया क्रमिकता शुरू कर रहे हैं, ठीक है। और राजनीति, साहित्य तथा कला, जो कला के क्षेत्र में जो है तमाम विवाद, विवाद अर्थात बातचीत, ठीक है। विवाद का मतलब है घट बातचीत या फिर हम कहा सुनी कह सकते हैं, जो कहा सुनी या, ठीक है, जो होती है और नई घटनाएँ जो भी होती है वो पत्र ही है, ठीक है। कला के क्षेत्र में तमाम विवाद, या वैसे यहाँ पे कहाँ सुननी आएगा, यहाँ पे यही आएगा कि कुछ जो भी है घटनाएँ, बातचीत। दुनिया का तमाम साहित्य पत्रों पर केंद्रित है और मानव सभ्यता के विकास में इन पत्रों की अनूठी भूमिका निभाई जाती है। तो लेखक कह रहे हैं कि दुनिया का जो पूरा साहित्य है वो पत्रों पर केंद्रित, मतलब पत्रों पर निर्भित, निर्धित, निर्धारित है और मानव सभ्यता जो है उसके विकास में इन पत्रों की अनूठी भूमिका निभाई है। अनूठी अर्थात अनोखी, ठीक है। पत्रों का भाव एक जगह, सब जगह एक सा है, भले ही उसका नाम अलग अलग हो। पत्रों का भाव हर जगह क्या है, हर क्षेत्र में, हर देश में, हर देश के हर स्टेट में, हर राज्य में अलग अलग है, लेकिन उसका भाव एक ही है। क्या है? वही भाव है, अपने अपने विचारों को दूसरे से व्यक्त करना, ठीक है। पत्र को उर्दू में खत, पत्र को पत्र को उर्दू में खत कहते हैं, संस्कृत में पत्र कहते हैं, कन्नड़ में कागद कहते हैं, तेलुगु में उत्तरम कहते हैं, जाबू और लेख तथा तमिल में कांड तमिल में कहते हैं कड़ित, ठीक है।
सुन थोड़ी तुलसी के पत्ते तोड़ के ना।
पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं। पत्र क्या करते हैं? यादों को सहेज कर सहेज कर अर्थात संभाल कर रखते हैं, ठीक है।
तुलसी के पत्ते तोड़ के के और
इसमें किसी को कोई संदेह नहीं है और इसमें किसी को कोई संदेह अर्थात शक नहीं है।
के बाद पानी की तरह
हर एक की अपनी पत्र लेखन कला है और हर एक के पत्रों का अपना दायरा।
हाँ
तो यहाँ पे लेखक कह रहे हैं कि हर किसी की पत्र लिखने की अपनी अलग कला होती है और पत्रों को पत्रों का भी अपना दायरा होता है, ठीक है।
ऊपर मेहंदी के ऊपर और यहाँ होता
अब फिर लेखक क्या कह रहे हैं, दुनिया भर में रोज करोड़ों पत्र एक दूसरे को तलाशते। तो लेखक कह रहे हैं कि दुनिया भर में जो करोड़ों पत्र जो करोड़ों पत्र हैं वो रोज़ एक दूसरे को तलाशते हैं, तमाम ठिकानों तक पहुंचाते हैं, एक मतलब और अलग अलग ठिकानों पे पहुंचाए जाते हैं, ठीक है। भारत में ही रोज़ साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती है, जो साबित करती है कि पत्र कितनी अहमियत रखते हैं। तो लेखक बोल रहे हैं कि भारत में रोज़ साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती है, जिससे पता चलता है कि पत्र की अभी भी कितनी अहमियत है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सन 1953 में सही ही कहा था, हजारों सालों तक संचार का साधन केवल हरकारे, रनर्स या फिर तेज घोड़े रहेंगे, उसके बाद पहिए आए, पर रेलवे और तार से भरी भारी बदलाव आया। ठीक है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सन 1953 में कहा था कि हजारों सालों तक संचार का साधन केवल हरकार, हरकारे का मतलब है पोस्टमैन, ठीक है, डाकिया, वही रहेंगे या फिर तेज घोड़े, और उसके बाद फिर पहिए आए, फिर रेलवे आई, फिर तार से भारी बदलाव आ गया, ठीक है। तार ने रेलों से भी तेज गति से संवाद पहुंचाने का सिलसिला शुरू किया। अब टेलीफोन, वायरलेस और आगे रेडार रेडार दुनिया बदल रहा है। तो अब क्या टेलीफोन से, वायरलेस से और ये इससे सब क्या है, टेलीफोन से भी दुनिया बदल गई। अब कोई ख़त नहीं लिखता क्योंकि सबको सब टेलीफोन करके अपनी बातचीत कर लेते हैं, ठीक है। पिछले शताब्दी में पत्र लेखन ने एक कला का रूप लिया है। शताब्दी मतलब पिछले सौ सालों में, सौ साल के समय को शताब्दी कहते हैं। पत्र लेखन की एक अलग पत्र लेखन का कला का एक अलग रूप रहा है। डाक व्यवस्था के सुधार के साथ पत्रों की सही दिशा देने के लिए विशेष प्रयत्न किए। तो डाक व्यवस्था के सुधार के लिए पत्रों को सही दिशा देने के लिए बहुत से प्रयास किए गए। पत्र संस्कृति संस्कृति विकसित करने के लिए स्कूली पाठ्यक्रमों में पत्र लेखन का विषय भी शामिल किया गया। पत्र संस्कृति का विकास करने के लिए स्कूल के पाठ्यक्रम में पत्र लेखन को भी एक महत्वपूर्ण अंश बनाया गया। भारत ही नहीं, दुनिया के कई देशों में प्रयास चले और विश्व डाक संघ ने अपनी ओर से काफ़ी, भारत ही नहीं बल्कि और भी कई देशों में ये प्रयास किए गए और विश्व डाक संघ ने अपनी ओर से भी काफ़ी प्रयास किए। विश्व डाक संघ की ओर से सोलह वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों के लिए एक पत्र लेखन प्रतियोगिताएँ आयोजित करने का सिलसिला सन 1972 से शुरू किया गया और विश्व डाक संघ ने सिक्सटीन सिक्सटीन की एज के से कम, सोलह वर्ष से कम आयु वाले जितने भी बच्चे थे उनके लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएँ आयोजित आयोजित करवाना शुरू किया और कब से? सन 1972 से। यह सही है कि ख़ास तौर पर बड़े शहरों और महानगरों में संचार साधनों के तेज विकास तथा अन्य कारणों को से पत्रों की आवाजाही प्रभावित हुई है, पर देहाती दुनिया आज भी चिट्ठियों से ही चल रही है। लेखक कह रहे कि हाँ ये बात सच है कि बड़े शहरों पे और महानगरों में संचार मतलब संचार अर्थात अपनी बातचीत को पहुँचाने का माध्यम जो है उसके उसके लिए नए साधन आ गए हैं और उससे और कई अन्य कारणों की वजह से पत्रों की आवाजाही आवाजाही मतलब आना जाने में बहुत प्रभाव पड़ा है। लेकिन देहाती दुनिया, देहाती मतलब दूर दराज के इलाके, गाँव वगैरह में अभी भी चिट्ठियाँ ही चलती हैं, ठीक है। फैक्स, ईमेल, टेलीफोन तथा मोबाइल ने चिट्ठियों की तेज़ी को रोका है, पर व्यापारिक डाक की संख्या लगातार बढ़ रही है। फैक्स, ईमेल और टेलीफोन तथा मोबाइल ने चिट्ठियों चिट्ठियों के के तेज़ी को रोका है, मतलब चिट्ठियाँ अब कम भेजते हैं लोग, पर व्यापारिक डाक की संख्या अभी भी बढ़ ही रही है। जहाँ तक पत्रों का सवाल है, अगर आप बारीकी से उसकी तरह में तह में जाएँ तो आपको ऐसा कोई नहीं मिलेगा जिसने कभी किसी को पत्र न लिखा या न लिखाया हो या पत्रों की का बेसब्री से इंतज़ार न किया हो। तो लेखक कहते हैं कि जहाँ तक पत्रों का सवाल है, अगर आप बारीकी में जाएँ, गहराई में जाएँ तो आपको ये बात पता चलेगी कि ऐसा कोई भी नहीं है जिसने कभी किसी को पत्र न लिखा या फिर ना लिखाया हो, पत्रों का बेसब्री से इंतज़ार न किया। हमारे सैनिक जो हैं सैनिक जो हैं वो पत्रों का जिस उत्सुकता उत्सुकता मतलब बेचैनी से इंतज़ार करते हैं उसकी कोई मिसाल ही नहीं है। एक दौर था जब लोग क्या थे, पत्रों का महीना महीनों इंतज़ार करते थे, ठीक है, महीनों इंतज़ार करते थे, पर अब वह बात नहीं रही, पर अब वह बात नहीं है। परिवहन साधनों के विकास ने दूरी बहुत घटा दी। परिवहन अर्थात ट्रैवल, परिवहन मतलब इधर उधर जाने के जो साधन है उसने अब क्या है, दूरियाँ बिटा मिटा दी हैं। पहले लोगों के लिए संचार का इकलौता साधन चिट्ठी था, पर आज साधन विकसित हो गए हैं, ठीक है। आज देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं जो अपने पुरखों की चिट्ठियों को सहेज और सजाकर विरासत के रूप में रखे हुए हैं, या फिर बड़े बड़े लेखक, पत्रकार, उद्यमी, कवि, प्रशासक, सन्यासी, किसान, इनका पत्र रचनाएं अपने आप में अनुसंधान का विषय है। तो लेखक कहते हैं कि आज भी देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अपने पुरखों की चिट्ठियों को, अपने पूर्वजों की चिट्ठियों को संभाल कर रख कर रखे है उन्होंने विरासत के रूप में। लेकिन और और या फिर बड़े बड़े लेखक, पत्रकार या फिर उद्यमी, उद्यमी मतलब उद्योग चलाने वाले, प्रशंसक, प्रशासक मतलब प्रशासन में कार्य करने वाले, सन्यासी या किसान, इनकी पत्र रचनाएं अपने आप में क्या है, अनुसंधान मतलब खोज है, ठीक है। अगर आज जैसे संचार साधन होते तो पंडित नेहरू अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को फ़ोन करते, पर तब पिता के पत्र पुत्री के नाम। तो कहते हैं अगर आज जैसे संचार पह, साधन पहले होते तो पंडित जवाहरलाल नेहरू अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को फ़ोन करते, पर पिता के पत्र पुत्री के नाम नहीं लिखे जाते तो देश के करोड़ों लोगों को प्रेरणा देते, ठीक है।
पत्रों को तो आप सहेज कर रख लेते हैं, पर एसएमएस संदेशों को आप जल्दी ही भूल जाते हैं। कितने संदेशों को आप सहेज कर रख सकते हैं? तमाम महान हस्तियों की तो सब की तो सबसे बड़ी यादगार या धरोहर अपने द्वारा लिखे गए पत्र ही हैं। तो यहाँ पे लेखक कहते हैं कि पत्रों को तो आप संभाल कर रख सकते हैं, लेकिन एसएमएस को आप जल्दी भूल जाते हैं। कितने संदेशों को आप सम, आ, क्या कहते हैं, संभाल कर रख सकते हैं। तमाम जितने भी महान हस्ती हैं, महान लोग हैं, वो क्या है, सबसे बड़ी यादगार या धरोहर उनके द्वारा लिखे गए पत्र ही हैं। भारत में इस श्रेणी में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सबसे आगे रखा जाए। इस श्रेणी मतलब इस वर्ग में, इस कैटेगरी में कह सकते हैं हम इन इंग्लिश में। इस वर्ग में क्या है, राष्ट्र राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सबसे आगे रखा जाता है। दुनिया के तमाम संग्रहालय जानी मानी हस्तियों के पत्रों का अनूठा संकलन भी है। दुनिया के जितने भी संग्रह संग्रहालय है और जो जानी मानी हस्तियाँ हैं, उनके पत्रों का अनोखा संकलन अभी भी है। संकलन मतलब संग्रह, ठीक है। तमाम पत्र देश, काल और समाज के जानने समझने का असली पैमाना है। जितने भी पत्र जो हैं वो देश, काल और समाज को जानने समझने का असली पैमाना है। इससे हमें पता चलता है कि कैसे, किस किस प्रकार से लोग पहले क्या करते थे, एक दूसरे को पत्र भेजा करते थे, ठीक है। भारत में आज़ादी के पहले महासंग्राम के दिनों में जो कुछ अंग्रेज अफसरों ने अपने परिवार परिवारजनों को पत्र में लिखे लिखे वे वे आगे चलकर बहुत महत्व की पुस्तक तक बन गए। भारत में आज़ादी के पहले महासंग्राम के दिनों में जो भी कुछ अंग्रेज अफसरों ने अपने परिवारों को पत्र लिखे थे, वो भी क्या हुआ, बाद में जाकर बहुत महत्वपूर्ण, बहुत बहुत ही ज़्यादा काम में आए और उन, उनसे पुस्तकें बनाई गई। इन पत्रों ने साबित किया कि यह संग्राम कितना ज़मीनी कितनी ज़मीनी मजबूती लिए हुए था। तो इन, इस संग, इस पत्रों से यह साबित हुआ कि ये जो संग्राम था वो कितना मजबूत था, कितनी मजबूती लिए हुआ था। महात्मा गांधी के पास दुनिया भर से तमाम पत्र केवल महात्मा गांधी इंडिया लिखे आते थे और वे जहाँ भी रहते थे वहाँ तक पहुँचे जाते थे। तो महात्मा गांधी के पास दुनिया भर से जितने भी पत्र आते थे उसमें सिर्फ महात्मा गांधी और इंडिया लिखा जाता। अब देखिए हमारा भारतवर्ष इतना बड़ा देश था, उस समय सिर्फ भारत लिखने पर भी महात्मा गांधी के पास वो पत्र पहुँच जाते थे, ठीक है। आज़ादी के आंदोलन की कई अन्य दिग्गज हस्तियों के साथ भी ऐसा ही था। और आज़ादी के आंदोलन में और भी जो दिग्गज दिग्गज मतलब जो जाने माने लोग थे, उनके साथ भी ऐसा ही कुछ था। गांधी जी के पास देश दुनिया से बड़ी संख्या में पत्र पहुँचते, पर पत्रों का जवाब देने के मामले में उनका कोई जोड़ नहीं था। कहा जाता है कि जैसे ही उन्हें पत्र मिलता था उसी समय उसका जवाब भी लिख देते थे। अपने हाथों से ही ज़्यादातर पत्रों का जवाब देते थे। तो लेखक कहते कि गांधी जी के पास दुनिया से, दुनिया में सबसे बड़ी संख्या में पत्र पहुँचते थे और पत्रों का जवाब देने में उनका कोई मुकाबला नहीं कर सकता था।
लॉकर में हाँ लॉकर में
उनको जैसे कोई पत्र मिलता था उसका जवाब तुरंत लिख देते थे और अपने हाथों से लिखते थे। जब लिखते लिखते उनका दाहिना हाथ दर्द कर, करने लगता था तो वो बाएँ हाथ से लिखते थे, मतलब वो दोनों हाथों से लिख सकते थे। महात्मा गांधी ही नहीं, आंदोलन आंदोलन के तमाम नायकों के पत्र गांव-गांव में मिल जाते थे। महात्मा गांधी ने आंदोलन में और भी जो महान पुरुष थे उन लोगों को भी पत्र गांव-गांव में मिल जाते थे। पत्र भोज भेजने वाले लोग उन पत्रों पत्र भेजने वाले लोग उन पत्रों क्या कहते हैं, पत्र जो भेजने वाले लोग थे वो उन पत्रों को किसी प्रशास प्रशस्ति पत्र से कम नहीं मानते थे। प्रशस्ति पत्र मतलब प्रशंसा पत्र से, ठीक है। तो जो लोग पत्र भेजते थे वो उन पत्रों को किसी प्रशंसा पत्र से कम नहीं मानते थे और कई लोगों ने तो उन पत्रों को फ्रेम कराकर भी रखा था।
पाँच रुपये डाला और मेरे दस रुपये किस किसने निकाले परसों के बताओ।
यह पत्र यह पत्र जो है, यह पत्रों का ही जादू था।
दस रुपये किसने निकाले मेरे दस रुपये बीस रुपये। कब निकाले तुम?
यही नहीं, पत्रों के आधार पर ही कई भाषाएँ, तो लेखक कह रहे हैं कि यही नहीं, पत्रों के क्या है, पत्रों के आधार पर कई भाषाओं में जाने कितनी किताबें लिखी चुकी हैं, सबके अलग अलग किताबें होती थी, सबके अलग अलग भाषाएँ होती तो कई भाषाओं में किताबें लिखी जाती थी, ठीक है।
वो तो तुमने निकाले। किसने निकाले दस रुपये? ये निकालना कहाँ ये बाल दे कहाँ हो गए ये सब तेरे बाल?
फिर क्या है, वास्तव में पत्र किसी दस्तावेज से कम नहीं थे।
ऐसे रखना वहाँ कागज़ निकालना चाहिए।
लेखक कहते हैं कि वास्तव में पत्र किसी दस्तावेज मतलब दस्तावेज मतलब कागज, ज़रूरी कागज से कम नहीं थे। पत्र पंत के 200 पत्र बच्चन के नाम और निराला के पत्र हमको लिखियो हैं कहा तथा पत्रों के आईने में दयानंद सरस्वती समेत कई पुस्तकें आपको मिल जाएंगी। पत्रों के 200 पत्र बच्चन के नाम और निराला के पत्र हमको लिखे हुए हैं। तो पंत जो थे वो कहते हैं 200 पत्र बच्चन के नाम और निराला के पत्र हमको लिखे हैं का तथा पत्रों के आईने में दयानंद सरस्वती समेत कई पुस्तकें आपको मिल जाएंगी। कहा जाता है कि प्रेमचंद जो थे खास तौर पर नए लेखकों को बहुत प्रेरक जवाब देते थे। प्रेरक मतलब प्रेरणा से भरे हुए, तथा पत्रों के जवाब में वो बहुत मुस्तैद रहते थे, ठीक है। इसी प्रकार नेहरू और गांधी के लिए रविंद्रनाथ टैगोर के पत्र भी बहुत प्रेरक हैं। महात्मा महात्मा और कवि के नाम से महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के बीच सन 1915 से 1941 के बीच में पत्रकार का संग्रह प्रकाशित हुआ, जिससे बहुत से नए तथ्यों और उनकी मनोदशा का लेखा जोखा मिलता है। तो टैगोर क्या कह रहे हैं लेखक कि महात्मा गांधी, महात्मा और कवि के नाम से जो महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के बीच में 1915 से 1941 के बीच जो भी पत्राचार मतलब पत्रों का पत्रों का संचार हुआ था का उसका संग्रह प्रकाशित भी हुआ है, जिसमें बहुत नए तथ्य और मनोदशा का लेखा जोखा मिलता है। मतलब उस समय उनकी मनोदशा, उनके मन की दशा कैसी रही होगी। पत्र व्यवहार की परंपरा भारत में बहुत पुरानी है, पर इसका असली विकास आज़ादी के बाद हुआ। तमाम सरकारी विभागों की तुलना में सबसे ज़्यादा गुडविक गुडविल डाक विभाग मतलब सबसे ज़्यादा क्या था, सबसे ज़्यादा चलने वाला था डाक विभाग। इसकी एक खास वजह यह भी थी कि यह लोगों को जोड़ने का काम करता है, घर तक इसकी पहुँच है। संचार के तमाम उन्नत, उन्नत मतलब विकसित, जो विकास कर चुके हैं, आगे बढ़ चुके, मतलब नए साधन जो हैं के बाद भी चिट्ठी पत्री की हैसियत अभी भी वैसी ही है। शहरी इलाकों में आलीशान हवेलियाँ हों या फिर झोपड़पट्टी में रहे लोग, दुर्गम जंगल, दुर्गम मतलब जहाँ पे पहुँचना कठिन हो, उन जंगलों से घिरे गाँव हो या फिर बर्फबारी के बीच रहे पहाड़ों के लोग, समुद्र तट पर रहे मछुआरे या फिर रेगिस्तान की ठाड़ियों, रेगिस्तान की ठाड़ियों मतलब कि अस्थायी कच्चे मकानों की बस्ती जो होती है रेगिस्तान में, गाँव से कुछ दूर बनी रहती है, उसमें रहने वाले लोग या आज जो हैं आज भी ख़तों का सबसे अधिक इंतज़ार करते हैं बेचैनी से, ठीक है। एक दो नहीं करोड़ों लोग ख़तों और अन्य सेवाओं के लिए रोज़ भारतीय डाकघरों डाकघरों के दरवाज़ों तक पहुँचते हैं और इसकी जो बहुआयामी भूमिका नज़र आ रही है, इसकी बहुत बड़ी भूमिका भी नज़र आती है। किसकी? पत्रों की। दूर देहात में लाखों गरीब घरों में चूल्हे मनी ऑर्डर अर्थव्यवस्था चलते हैं। दूर घरों में जो है लाखों गरीब घरों में चूल्हे जो है मनी ऑर्डर अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था मतलब इकोनॉमी कहते हैं जिसे, हमारे जो देश का अर्थव्यवस्था है, मतलब जो जहाँ पे खर्चे वगैरह देखे जाते हैं वो सब कैसे चलते हैं, पत्रों के द्वारा चलते हैं। गाँव या गरीब बस्तियों में चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेकर पहुँचने वाले डाकिया देवदूत के, और गाँव और गरीब बस्तियों में मनी ऑर्डर लेकर पहुँचने वाले जो डाकिया होते हैं वो क्या होते हैं, उन्हें देवदूत, उन्हें भगवान के किसी दूत से कम नहीं समझा जाता है। प्रश्न अभ्यास, पत्र जैसा संतोष फ़ोन या एसएमएस का संदेश क्यों नहीं दे सकता? तो लेखक कहते हैं कि जो है पत्र जैसा, पत्र लेखन जैसा जो संदेश है वो एसएमएस का संदेश क्यों नहीं, तो पत्र जैसा संतोष फ़ोन या एसएमएस का संदेश नहीं दे सकता, क्योंकि फ़ोन एसएमएस द्वारा केवल कामकाजी बातों को संक्षिप्त रूप से व्यक्त कर सकते हैं। पत्रों द्वारा हम अपने मनोभावों को खुलकर व्यक्त कर सकते हैं। पत्रों से भी आत्मीयता झलकती है। इन्हें अनुसंधान अनुसंधान का विषय भी बनाया जाता है। ये कई किताबों का आधार है। पत्र राजनीति, साहित्य तथा कला क्षेत्र में प्रगतिशील आंदोलन के कारण बन सकते हैं। ये क्षमता फ़ोन या एसएमएस द्वारा दिए गए संदेश में नहीं रहती। अब क्या है दूसरा, पत्रों को खत, कागद, उत्तरम, जाबू, लेख, काड़ित, पा, पाती, चिट्ठी इत्यादि कहा जाता है। इन शब्दों से संबंधित भाषाओं के नाम बताइए। देखिए, खत को तो उर्दू में बोला जाता है, कागद कन्नड़ में, उत्तरम तेलुगु में, जाबू तेलुगु, लेख तेलुगु, कड़ित तमिल में, पाती हिंदी में, चिट्ठी हिंदी में और पत्र संस्कृत में। ठीक है, पत्र लेखन की कला के विकास के लिए क्या क्या प्रयास हुए, लिखिए। तो पत्र लेखन की कला को विकसित करने के लिए दुनिया के सभी दे, देशों द्वारा पाठ्यक्रम में पत्र लेखन का विषय शामिल किया गया। विश्व डाक संघ की ओर से 16 वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएं आयोजित करने का कार्यक्रम सन 1972 से शुरू किया गया। ठीक है, पत्र धरोहर हो सकते हैं लेकिन एसएमएस क्यों नहीं, तर्क सहित अपना विचार लिखिए। पत्र व्यक्ति की स्वयं की हस्तलिपि हस्तलिपि में होते हैं जो कि प्रियजन को अधिक अधिक प्रिय होते हैं, ठीक है। हम जितने चाहें उतने पत्रों की धरोहर के रूप में समेट कर रख सकते हैं, जबकि एसएमएस को मोबाइल में सहेज कर रखने की क्षमता ज़्यादा समय तक नहीं होती। एसएमएस को जल्दी भुला दिया जाता है। पत्र देश, काल, समाज को जानने का साधन रहा है। दुनिया के तमाम संग्रहालयों में जानी मानी हस्तियों के पत्रों का अनूठा संकलन भी है। अब प्रश्न पाँच की ओर बढ़ते हैं। क्या चिट्ठियों की जगह कभी जगह कभी फैक्स, ईमेल, टेलीफोन तथा मोबाइल ले सकते हैं? तो ये पूछा गया बिना देखिए अब पत्रों का चलन कभी कम भी नहीं हुआ था, ना कभी कम होगा। चिट्ठियों की जगह कोई नहीं ले सकता। पत्र लेखन एक साहित्यिक कला है, परंतु फैक्स, ईमेल, टेलीफोन, मोबाइल जैसे तकनीकी माध्यम केवल कामकाज के क्षेत्र में महत्वपूर्ण है। आज ये आवश्यकताओं में आते हैं, फिर भी ये पत्र का स्थान नहीं ले सकते। किसी के लिए किसी अब पाठ से आगे देखिए, किसी के लिए बिना टिकट सादे लिफाफे पर सही पता पत्र बेरंग भेजना पर कौन सी कठिनाई आ सकती है, पता कीजिए। तो क्या बोल रहे हैं, बिना टिकट सादे लिफाफे पर सही पता लिखकर पत्र बेरंग भेजने पर पत्र को पाने वाला व्यक्ति को टिकट की धनराशि जुर्माने के रूप में देनी होगी, ठीक है। पिन कोड भी संख्याओं में लिखा गया एक पता है, कैसे? देखिए, पिन कोड किसी खास क्षेत्र को संबोधित करता है कि यह पत्र इस राज्य के इस क्षेत्र का है, ठीक है। इसके साथ व्यक्ति का नाम और नंबर आदि भी लिखना पड़ता है। पिन कोड का पूरा रूप है पोस्टल इंडेक्स नंबर। यह छः अंकों का होता है और हर एक का खास स्थानीय अर्थ होता है, जैसे कि पहला अंक राज्य, दूसरा और तीसरा अंक उप उपक्षेत्र और अन्य अंक क्रमशः डाकघर आदि के होते हैं। इस प्रकार पिन कोड भी संख्याओं में लिखा गया एक पता ही है। अनुमान और कल्पना, अब आपको अनुमान और कल्पना करके लिखना है। रामधारी सिंह दिनकर की कविता भगवान के डाकिये आपकी पाठ्य पुस्तक में है। उसके आधार पर पक्षी और बादल को डाकिये की भांति मानकर अपनी कल्पना से लेख लिखिए। ये आपको अपने खुद करना है, ठीक है। फिर दूसरा क्या, संस्कृत साहित्य के महाकवि कालिदास ने बादल को संदेशवाहक बनाकर मेघदूत नाम का काव्य लिखा। मेघदूत के विषय में जानकारी प्राप्त कीजिए, ये भी आपको स्वयं करना है। फिर क्या है, पक्षी के संदेश वाहक बनाकर अनेक कविता एवं गीत लिखे गए हैं। एक गीत जा जा रे कागा विदेशवा मेरे पिया से कहियो कहियो संदेशवा, इस तरह के गीत गानों गीतों का संग्रह कीजिए। प्रतिष्ठित पक्षी के गले में पत्र बांधकर निर्धारित स्थान का पत्र भेजने का उल्लेख मिलता है। मान लीजिए आपको एक पक्षी को संदेशवाहक बनाकर पत्र भेजना हो तो आप वह पत्र किसे भेजना चाहोगे और उसमें क्या लिखना चाहोगे, ये आपको कल्पना करके स्वयं लिखना है। फिर प्रश्न चौथा, केवल पढ़ने के लिए दी गई राम दरस मिश्र की कविता चिट्ठियों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और विचार कीजिए कि क्या यह कविता केवल लेटर बॉक्स में पड़ी निर्धारित पते पर जाने के लिए तैयार चिट्ठियों के बारे में है या रेल के डिब्बे में बैठी सवारी भी उन्हीं चिट्ठियों की तरह है जिनके पास उनके गंतव्य तक का टिकट है। पत्र के पते पते की तरह और क्या विद्यालय भी एक लेटर बॉक्स की भांति नहीं है जहाँ से उत्तीर्ण होकर विद्यार्थी अनेक क्षेत्रों में चल जाते हैं। अपनी कल्पना को पंख लगाइए और मुक्त मन से इस विषय में विचार विमर्श कीजिए।
अब क्या है भाषा की बात। पहला, किसी प्रयोजन विशेष से संबंधित शब्दों के साथ पत्र शब्द जोड़ने के कुछ नए शब्द हैं, जैसे प्रशस्ति पत्र, समाचार पत्र। आप भी पत्र के योग से बनने वाले इस शब्द, कुछ शब्द लिखे। आप क्या लिख सकते हैं? प्रार्थना पत्र, वार्षिक पत्र, दैनिक पत्र, पाक्षिक पत्र, सरकारी पत्र, पत्र, साहित्यिक पत्र और और क्या लिख सकते हैं? मासिक पत्र। ठीक है। अब क्या व्यापारिक शब्द व्यापार के साथ एक प्रत्यय के योग से बना है। एक प्रत्यय के योग से बनने वाले शब्दों को अपनी पाठ्यपुस्तक से खोज कर लिखिए। पाठ्यपुस्तक में जैसे स्वाभाविक हो गया, साहित्यिक हो गया, प्राकृतिक हो गया, पारंपरिक हो गया, ये सब है। दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन के स्वर संधि कहते हैं, जैसे रविंद्र, रवि प्लस इंद्र। इस संधि में ई ई हुई है, ई ई से जुड़कर बड़ी ई की मात्रा हुई, इसे दीर्घ संधि कहते हैं। दीर्घ स्वर संधि के और उदाहरण खोज कर लिखिए। मुख्य रूप से स्वर संधियां चार प्रकार की मानी गई, दीर्घ, गुण, वृद्धि और यण। ह्रस्व या दीर्घ, अ ई उ के बाद ह्रस्व या दीर्घ अ ई उ आ आए तो ये आपस में मिलकर क्रमशः दीर्घ आ बड़ी ई बड़ा ऊ हो जाते हैं। इसी कारण इस संधि के को दीर्घ संधि कहते हैं। जैसे कि संग्रह आलय, संग्रहालय, महाआत्मा, महात्मा। इस प्रकार के कम से कम दस उदाहरण खोजकर लिखिए और अपनी शिक्षक, शिक्षिका या फिर शिक्षक को दिखाइए। तो आप कौन से शब्द हो सकते हैं? एक विद्या प्लस आलय, विद्यालय आ और आ से मिलके बने सूर्य और उदय, सूर्य अ और छोटा ऊ से बनके सूर्योदय, फिर बड़ा ऊ बन गया, दीर्घ संधि हो गई। सदा एव, आ और ए को बना के ए की मात्रा हो गई सदैव। गुरु उपदेश, गुरु प्लस उपदेश, छोटा ऊ और छोटा ऊ के संधि से बड़ा ऊ बन गया गुरुपदेश। ठीक है। हिमालय, हिम प्लस आलय, अ और आ की संधि, आ अ और आ के मिश्रण से बन गया हिमालय। ठीक है। यहाँ पे आपको शब्दार्थ लिखे गए, दिए गए हैं, या आप कठिन शब्दों के अर्थ जिसे कहते हैं, ये आप देख लीजिएगा। तो चलिए अब हमारे चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है।